Hello class 9th, welcome to our channel Learn Academy. Please subscribe this channel and press the bell icon for more videos. Today we are going to start your first chapters English का The Fun They Had, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिहाइव के फर्स्ट चैप्टर्स को। तो इसकी हिम-, हिंदी में हम समरी को पढ़ेंगे, समरी को समझेंगे और कुछ कैरेक्टर्स का जो है इसमें किन किन पार्ट्स के क्या पार्ट है उसको पढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को हम। सुनाओ, सबसे पहले जो हमारे सामने स्टोरी में आती है वो होती है मार्गी जॉन्स। देखिए मार्गी जॉन्स क्या होती है, ये स्टोरी बेसिकली स्टूडेंट जो बेस्ड है ना वो फ्यूचर जनरेशन पे बेस्ड है कि आने वाले टाइम में किस तरह के टीचर्स होंगे, स्टूडेंट्स होंगे, इस चीज़ों पे ये स्टोरी बेस्ड होती है। बेसिकली ये स्टोरी जो लिखी गई है वो आज से 135 साल बाद यानी 2155 के ईयर्स में लिखी गई है, उस टाइम की बात होती है, ठीक है। तो इसमें जो स्टोरी में हमारी ज-, मार्गी जॉन्स होती है वो 11 ईयर्स की गर्ल होती है, ठीक है, जो अपने पेरेंट्स के साथ अपने घर में रहती है, ठीक है। उसके बाद से क्या होता है, appear in the stables middle class, और ये बहुत ही नॉर्मल और मिडिल क्लास होम होता है इनका, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चनिंग वाली लड़की होती है और क्यूरियोसिटी होती है इनके अंदर। तो सोचिए आज हमारे पास अगर देखिए आप खुद सोचो, आपके पास अ-, आज जो भी चीज़ें हैं, अगर आपको कोई पुरानी चीज़ मिलती है तो आप उसके बारे में सोचते हो ना कि यार ये कैसा, जैसे कि जो पिछले टाइम के कॉइन्स हुआ करते थे, सिक्के होते थे, वो अलग टाइप के होते थे। जैसे कि पिछले ज़माने में अठन्नी, आपने ये भी चीज़ सुनी होगी, बट और इससे कुछ साल पहले अगर देखो तो बहुत सारे पुराने टाइप्स के कॉइन्स या पुरानी चीज़ जब हम मिलती है तो हम क्वेश्चनिंग करते हैं, हिस्ट्री को जब हम पढ़ते हैं कि अच्छा ऐसे हुआ करता था, ऐसे हुआ करता था। इसी तरीके से आज से 135 साल बाद 135 ईयर वो जब मार्गी को कुछ बुक्स मिलती है एक, ठीक है, एक उन्हें क्या मिलती है, कॉपी मिलती है। अब उस टाइम में क्या होता है ना, टेक्नोलॉजी फास्ट हो गई तो वहाँ पे जो सारी पढ़ाइयाँ होती है वो सब क्या होता है, ई लर्निंग और डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हो रही होती है, रोबोटिक टीचर्स होते हैं। तो उन्हें एक बुक मिलती है, तो उन्होंने कभी बुक देखी नहीं होती है क्योंकि बुक्स तो हमारे टाइम पे है, अब आने वाले टाइम पे क्या पता बुक्स ना हो आज से 100-200 साल बाद। तो उसी पे स्टोरी बेस्ड है। वो उसके बुक्स के साथ वो क्या करते हैं, क्या बातें होती है, तो वो इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे। तो चलिए मार्गी कैरेक्टर्स को एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं अच्छे से। तो जो मार्गी होती है वो 11 ईयर्स के ओल्ड की है, ठीक है। वो अपनी डायरी में लिखती हैं कुछ बातें, ठीक है। जब उन्हें बुक मिलती है नए ज़माने की तो उस अपनी डायरी के अंदर उस चीज़ को लिख रही होती है, मेंशन कर रही होती है कि उन्हें आज एक बुक मिली, ठीक है। उसके बाद से क्या होता है स्टूडेंट्स कि वो अपने जो मैकेनिकल टीचर है और जो उनका स्कूल है उसे क्या करते हैं, थोड़ा हेट करती है, खासकर जब उनका ज्योमेट्री का लेसन आता है, चैप्टर आता है। अब मैकेनिकल टीचर कौन होता है वो भी चीज़ हम समझेंगे इस चैप्टर के अंदर। And she is imagine that a children use to have a lot more fun school was in person. अब मतलब ये कहती हैं कि जो पिछले ज़माने के स्कूल थे उस समय जो बच्चे होंगे ज़्यादा फन करते होंगे, ज़्यादा एंजॉय करते होंगे, ठीक है। तो ये मार्गी होती है, मार्गी बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है, क्वेश्चनिंग करती हैं और अपनी डायरी के अंदर लिखती हैं, और वो 11 ईयर्स की ओल्ड की होती हैं, ठीक है। और वो हेट करती है अपने स्कूल को। तो ये इनके कैरेक्टर्स है, इनकी बातें हो गई, ठीक है, इस तरह की है। उसके बाद से टॉमी, देखिए टॉमी कौन होता है, टॉमी मार्गी का एक फ्रेंड होता है और उनके नेबर में रहता है, पड़ोसी होता है और फ्रेंड भी होता है। वो कितने ईयर्स के होते हैं, जो टॉमी है वो 13 ईयर्स के हैं और 2 years old than the Margie. Margie से 2 साल बड़े हैं, मार्गी 11 ईयर्स ओल्ड की है, ठीक है।
उसके बाद से देखो क्या होता है, answer the question all knowing tone. अब जो इतना वो जानते हैं, जानता है मार्गी, टॉमी, वो मार्गी को बताता है। मार्गी टॉमी से क्वेश्चंस पूछते हैं बहुत सारी। He, he initiate the story by finding the paper book in his attic and bringing over the num show Margie. अब टॉमी जो होते हैं इस स्टोरी को इनिशिएट करते हैं, ठीक है। उन्हें क्या होता है, टॉमी को एक बुक मिलती है पुराने ज़माने की, ठीक है। अब वो क्या टॉमी, अब देखिए आज से 135 एगो, एगो कैसा होगा, ई लर्निंग टाइप के हो जाएंगे, उसमें शायद बुक्स किताबें ना रहे, सब कुछ कंप्यूटराइज हो जाए, टैब में आए सारी चीज़ें। तो टॉमी को क्या मिलता है, एक बुक मिलता है। तो अब वो टॉमी के लिए पुराने ज़माने की बुक होती है, उन्हें एक नया एक्साइटिंग चीज़ मिलती है, क्योंकि उन्होंने कभी बुक्स कॉपी देखी नहीं होती, हमेशा उन्होंने टैबलेट पे पढ़ाई करी होती है और टैब वगैरह से और ई लर्निंग करी होती है, ठीक है। जैसे आज हमें वो ओल्ड टाइम के अगर कॉइन्स मिलते हैं तो हमें ऐसा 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 देखते हैं कि यार ये पुराना है, तो इस तरीके से टॉमी को बुक मिलती है, तो वहाँ पर से ये स्टोरी स्टार्ट होती है, ठीक है। अब देखिए मैकेनिकल टीचर का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है। Mechanical teacher is a robot program individually suit the Margie the learning needs. अब रोबोट टीचर होते हैं, जो मैकेनिकल टीचर क्या होता है, एक रोबोट टीचर को मैकेनिकल टीचर बोला जाता है। फ्यूचर जनरेशन में हम अभी हैं, समझो आप एक सौ पैंतीस को अगर मान लो उस समय टीचर्स नहीं पढ़ाएंगे तो उस समय कौन पढ़ा सकता है आपको, रोबोट पढ़ा सकते हैं, ठीक है। रोबोट पढ़ाएंगे और उनमें प्रोग्रामिंग की जाएगी, सब्जेक्ट्स को इंसर्ट किया जाएगा, ठीक है। और मार्गी हेट्स टीचर, अब मार्गी क्या करती है, अपने टीचर को हेट करती है, पसंद नहीं करती, ठीक है। And describe as a large and black ugly, और ये कहते हैं बड़े से ब्लैक कलर के अगली टाइप के होते हैं इनके टीचर जो रोबोट होते हैं। Slot where the has a insert homework, और इनके अंदर पहले से प्रोग्राम किया गया था होमवर्क वगैरह और सब्जेक्ट्स के सारी डिटेल्स रोबोट्स के अंदर डाल दी गई होती है। तो ये इनके टीचर रहते हैं, मैकेनिकल टीचर। उसका मिसेस जॉन्स क्या होती है, मिसेस जॉन्स जो होती है मार्गी की मदर होती है। She has a pair shortly relation the Margie, और ये अपनी बच्ची से अच्छा रिलेशनशिप होता है इनका, ठीक है। About which is is strong opinion, और इनका एक कुछ अपने खुद के ओपिनियंस होते हैं और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेडी होती है। For example she called a country inspectors to come fix the Margie teacher, Margie teachers. अब क्या होता है, इनका जो मार्गी का रोबोट है ना वो ख़राब हो जाता है एक बार टीचर, तो क्या करती है, कॉल करती है इंस्पेक्टर को, वो आता है, इनके जो इंस्पेक्टर बेसिकली वो होता है जो इनके रोबोट टीचर को ठीक कर सकता है, ठीक है। तो वो आता है और इस, तो इनकी जो भी रोबोट टीचर के अंदर ख़राबी होती है ना, वो मिसेस जॉन्स जो होती है मार्गी की मोम, वो बुलाती है और उसको ठीक करवाती है। बेसिकली जो मार्गी होती है ना उसके ज्योग्राफी में मार्क्स कम आते हैं, क्यों? क्योंकि जो ज्योग्राफी का सिलेबस था वो रोबोट के अंदर तेज़ हो गया होता है, फास्ट हो गया होता है, ठीक है। और जो इसकी वजह से मार्गी को समझ नहीं आता, तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वो अपने टीचर को बुलाती है, ठीक है। And he also enforce to time to Margie in schooling believing, और वो बहुत ज़्यादा विश्वास करती है मार्गी को पढ़ाने में और फोर्स करती है टाइमिंग वगैरह में, ठीक है। तो ये मिसेस जॉन्स की करेक्टर स्केच है। और इंस्पेक्टर जो होते हैं, देखिए काउंटी इंस्पेक्टर, काउंटी इंस्पेक्टर क्या होते हैं जो मार्गी के ख़राब रोबोट को ठीक करने के लिए आते हैं, ठीक है। ये एक तरह के तोंदू से होते हैं, इनके पेट थोड़ा सा निकला होता है, राउंड टाइप का होता है, ठीक है। रेड फिश होता है। Margie mother send for him when Margie teachers मेलफैक्शन, मतलब अच्छे से काम नहीं करता, and her geography test are too hard. अब क्या होता है, जो आपको मैंने जैसे बताया कि क्या होता है, जो रोबोट टीचर है उसमें ज्योग्राफी का सिलेबस फास्ट हो गया होता है और जो मार्गी होती है उसको समझ नहीं पाती है क्योंकि इसमें सिलेबस क्या है, फास्ट हो गया। तो जो इंस्पेक्टर होते हैं वो आते हैं और मार्गी के रोबोट को ठीक करते हैं, ठीक है, और वो एक फट से ही कुछ मिनट में ठीक कर सकते हैं, ठीक है। Average ten years old and he reassures the Margie's her mother that it was not her fault that a geography. फिर वो अपने मदर, अब जो ये इंस्पेक्टर होता है ये मार्गी को शाबाशी देते हैं ऐसी, और अपनी जो इनकी मार्गी की मदर है मिसेस जॉन्स उसे कहते हैं कि मार्गी की इसमें कोई गलती नहीं है, मार्गी जो मार्गी का रोबोट था वो फास्ट हो गया था, मार्गी का डिफ़ॉल्ट था जिसके वजह से, सॉरी जो आपके रोबोट का डिफ़ॉल्ट था जिसके कारण से मार्गी के अच्छे मार्क्स नहीं आ पाते, तो ये ठीक कर देते हैं फिर ये चले जाते हैं। तो कहानी की शुरुआत देखिए अब, अब होती है बेसिकली। चलिए अब आगे चढ़ते हैं, हम ट्वेंटी वन फिफ्टी सेवन में चलते हैं, ठीक है, इक्कीस सौ सत्तावन में। तो देखिए Margie even wrote about the book in her diary. जो मार्गी होती है वो बुक जो उसे बुक मिलती है उसके बारे में डायरी के अंदर लिखती है। On the page headed seventeen May, और किस, किस तारीख को लिखती है, सेवनटीन मई ट्वेंटी वन फिफ्टी सेवन को, ठीक है, ये इस ईयर में लिखती है ट्वेंटी वन फिफ्टी सेवन ईयर में सेवनटीन मई को। She writes today Tommy found a real books the real book. अब वो लिखती है अपनी डायरी में कि आज टॉमी को एक रियल बुक मिली, ठीक है, इतनी बात समझ आई। मार्गी ने अपनी डायरी में लिख रही है कि आज उसका जो फ्रेंड है टॉमी उसे एक रियल बुक मिली। रियल बुक मीन्स कि देखिए अब रियल बुक उनके लिए एक पुराने ज़माने की बात होती है, क्यों? क्योंकि वो आज से कई सालों बाद, मतलब एक सौ वन थर्टी सेवन ईयर्स एगो की स्टोरी है, तो उस समय क्या पता रियल बुक हो ही ना, तो उन्हें एक रियल बुक मिलती है, ठीक है, सिर्फ इतना समझो रियल बुक है, फ्यूचर स्टोरी है ये, तो रियल बुक मिलती है। और फिर वो डायरी के अंदर चीज़ लिखते हैं it was a very old book. वो लिखती है कि ये एक बहुत ही पुराना और ओल्ड बुक है। Margie's grandfather once said he was a little boy. अब मार्गी जो होती है अपने जो ग्रैंडफादर होते हैं उनसे जाके पूछती है कि इस बुक के बारे में कि दादाजी ये बुक क्या होती है, तो मार्गी के जो ग्रैंडफादर है वो बताते हैं कि ये जो बुक थी वो उनके दादा को उनके पिता ने दी थी, ठीक है, जो प्रिंटेड पेपर वाली बुक होती थी। And they turn the page, अब जो उसका पेज था वो क्या होता था, थोड़ा रिंकल और येलोइश सा हो चुका था, जैसे होता है ना ओल्ड बुक्स क्या हो जाती है, आप देखोगे लाइब्रेरी में थोड़ी येलोइश हो जाती हैं टाइम टू टाइम, ठीक है। द वर्ड स्टूल स्टिल, और वहाँ पे उसमें क्या थे, उसके अंदर वर्ड्स लिखे पड़े थे, अक्षर लिख रखे थे। तो मार्गी अपने दादाजी से ये सारी चीज़ें डिस्कस करती है। And they did not move और स्क्रीन्स दे। सो अब मार्गी कहती है कि दादाजी जो किताब में बुक्स थे वो तो मूव ही नहीं कर रहे थे, क्योंकि मार्गी तो कैसी पढ़ाई करती है, डिजिटल पढ़ाई करती है, जहाँ पे वर्ड्स क्या करते हैं, मूव करते हैं। तो मार्गी को ये चीज़ बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और आश्चर्यचकित सी लगती है कि यहाँ पे मूड, यहाँ पे जो बुक्स है बुक में वर्ड्स मूव क्यों नहीं कर रहे हैं। तो ये बात यहाँ पे होती है। उसके बाद से क्या होता है, उसके बाद से क्या होता है कि जो टॉमी है वो बात करते हैं टॉमी और मार्गी इस टॉपिक पे कि ये बुक क्या है, बुक कैसी है। तो टॉमी कहता है it is the it Tommy called it waste. वो कहता है कि यार ये तो वेस्ट चीज़ है। When they read the book through the way through it away, मतलब कहता है कि मैं पढ़ूंगा बुक को, अब पढ़ने के बाद जब मैं पूरा कंप्लीट कर लूँगा तो उस बुक को फेंक दूंगा, ऐसा बोलता है मार्गी जब उससे वो उसका friend Tommy. The television screen must have been very big, have been many books. अब वो कहता है कि टेलीविज़न बुक में आज के टाइम में आज टेलीविज़न है हमारे पास तो, और नई टेक्नोलॉजी है, ई लर्निंग वगैरह हम कर सकते हैं, तो उसमें हम बुक्स को, बहुत सारी बुकों को एक साथ पढ़ सकते हैं। जैसे हम अपने पेन ड्राइव में पीडीएफ के फॉर्म में सब सेव कर लेते हैं ना, तो इन फ्यूचर जनरेशन में भी टॉमी ये सब चीज़ें कर पाता है। वहाँ पे फ्यूचर टाइम पे जब ट्वेंटी वन फिफ्टी सेवन के अंदर जो बुक्स होती हैं वो क्या हो जाती है, नई टेक्नोलॉजी की होती है, है ना। तो टॉमी ये चीज़ कहता है कि ये तो वेस्ट है बुक, पुराने ज़माने की तो बुक्स जो थी बहुत ही वेस्ट टाइप की है, क्योंकि मैं तो आज डिजिटली लिखता हूँ और डिजिटल में बहुत सारी बुकें सेव कर सकता हूँ। It was the same for Margie और through she had a not seen by many tell book. अब वो क्या कहता है कि अब मैं उस, अब, अब लोग क्या करते होंगे, पढ़ते होंगे उसको फेंक देते होंगे, लेकिन हम इसमें क्या कर सकते हैं, बहुत सारी बुक्स स्टोर कर सकते हैं। तो ये कहता है टॉमी। उसके बाद मार्गी हेटेड फॉर स्कूल। अब मार्गी अपने, अपने क्लासरूम को क्यों हेट करती थी? मार्गी वाज अ इलेवन, ये ग्यारह साल की थी, and Tommy is a thirteen year, जैसा कि हमने देखा था अभी। शी आस्क हिम, अब टॉमी से मार्गी पूछती है कि where he did found that book, वो कहाँ से बुक उसे मिली? तो he reply the found this in his house. अब वो उसके घर में उसे बुक मिलती है, ठीक है। तो she asked what is was all about, मतलब ये सब क्या था कि उसके बारे में पूछती है एक्साइटमेंट के साथ कि बुक्स कहाँ से मिली, कैसी थी। मार्गी किससे पूछती है? टॉमी से, अपने फ्रेंड से। एंड ही रिप्लाइड, वो रिप्लाई करता है it was a school, it was about school. Margie exclaimed school what. फिर मार्गी कहती है स्कूल। अब जैसे आने वाले टाइम में क्या होगा कि जैसे मान लो रोबोट होंगे, रोबोट घर पे ही पढ़ाएंगे तो स्कूल का कॉन्सेप्ट बेसिकली ख़त्म हो जाएगा। तो अब वो बच्चे हैं उनको कैसा लगता है, उनके टाइम पे स्कूल ही नहीं है, क्योंकि वो जो पढ़ाई है वो अपने घरों पे करते हैं। तो स्कूल का नाम सुनती है तो वो चौंक जाती है कि स्कूल क्या होता है, क्योंकि मार्गी को स्कूल नहीं पता और टॉमी को भी स्कूल नहीं पता होता, लेकिन वो बस बताता है कि जो स्कूल है इस कि पिछले ज़माने में किस तरह से स्कूल हुआ करते थे। मार्गी हेटेड फॉर स्कूल। अब देखिए जो मार्गी होती है वो इलेवन ईयर्स की होती है, टॉमी जो थर्टीन ईयर्स का होता है। तो शी आस्क हिम, अब वो टॉमी से पूछती है कि तुम्हें ये बुक कहाँ मिली और किधर किधर मिली। तो टॉमी रिप्लाई करता है कि ये बुक उसको अपने घर में मिली, और फिर बोलती है कि इसके बारे में मुझे बताओ बुक क्या होती है। तो वो रिप्लाई करता है कि जो स्कूल्स हुआ करते थे वहाँ पे इन बुक्स को पढ़ाया करती थी, क्योंकि ये तो फ्यूचर जनरेशन में है, स्कूल स्कूल इन्हें पता ही नहीं, क्योंकि ये सारी पढ़ाई किससे करते हैं, अपने रोबोट टीचर से करते हैं, और रोबोट टीचर इनके घर में ही पढ़ा देता है, ठीक है। स्कूल सुनती है तो मार्गी ने पहले स्कूल के बारे में कुछ पढ़ा नहीं होता, सोचा नहीं होता और पता नहीं होता, तो कहती है स्कूल, स्कूल क्या होता है, तो ऐसे तरह से पूछती है और वो कहती है कि शी हेट्स, वो कहती है मुझे स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं है, वो हेट करती है स्कूल को, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, मार्गी हेट्स स्कूल। अब मार्गी स्कूल क्यों न, स्कूल से नफरत क्यों करती है? वो कहती है कि she always hated school but now she hated it more.
It is because mechanical teacher, वो कहती है कि मुझे स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं है, बहुत ज़्यादा मैं हेट करती हूँ, क्योंकि जो उसका मैकेनिकल टीचर था ना, जो आपका रोबोटिक टीचर था, मतलब उसका जो मैकेनिकल टीचर था, वो उसके टेस्ट में हमेशा बेकार मार्क्स आया करते थे, तो उसका कॉन्फिडेंस लो हो जाता था, उसको अच्छे मार्क्स आते नहीं थे ज्योग्राफी में। बल्कि ऐसा नहीं था, बल्कि ऐसा नहीं था कि उसका जो सब्जेक्ट है वो बेकार था, बल्कि जो उसका जो टीचर था ना, वो मार्गी का जो टीचर था रोबोटिक, वो उसका जो सिलेबस था वो फास्ट हो गया था, है ना, तो उसके टेस्ट में मार्क्स हमेशा ख़राब आते थे। She had been going rows and rows, और बहुत ज़्यादा उसे गुस्सा, उसे टाइम, उसे वेस्ट ऑफ टाइम लगता था। At last her mother sent his county inspector, तो उसकी मदर क्या करती है, काउंटी इंस्पेक्टर को बुलाती है, जो क्या करता है वो उसके सिलेबस को सही कर देता है, उसके अकॉर्डिंग कर देता है, इसलिए इस तरी इसलिए वो हेट करती है स्कूल को अपने, ठीक है। तो ये रीज़न होता था। उसके बाद से देखिए टेलीविज़न टीचर सेट राइट, उसका inspector was a round little, जो इंस्पेक्टर आता है ये, ये क्या करता था, ठीक कर देता है, ठीक है, किसको, उसके रोबोट को। हैड अ रेड फिश, उसका रेड फिश होता है, then deals with the wires and smile Margie and give her apple an apple. अब मार्गी को क्या करता है, एक सेव देता है, सेव देता है, and he took a television teacher away, अपने साथ उस टीचर को ले जाता है। और मार्गी को ऐसा लगता है ना, मार्गी उम्मीद करती है कि वो जो टीचर है ना वो ठीक ना करे, उसके रोबोट टीचर को ठीक ना करे, क्योंकि उसके साथ एक साल पहले उसका जो जैसे फ्रेंड है टॉमी का जब ख़राब हुआ था रोबोटिक टीचर, तो वो ले गए थे और उसे एक महीने बाद रिटर्न किया था। तो इससे भी इस तरह की खुशी हो रही होती है कि जो इसका टीचर है ना, वो क्या, उसका जो, इसका जो रोबोटिक टीचर है वो ठीक होके ना आए कुछ टाइम के लिए, क्योंकि ये हेट कर रही होती है, इसके मार्क्स नहीं आते तो। बट ये जो इंस्पेक्टर आता है, काउंटी इंस्पेक्टर, जो रोबोट को ठीक करता है, वो ठीक करके रख देता है मैकेनिकल टीचर को, ठीक है, रोबोट को ठीक कर देता है और देन रिटर्न कर देता है। तो ये सोचती है कि काश उसका भी एक महीने के लिए रोबोट ठीक होने के लिए जाता तो एक महीने के उससे आराम मिल जाए, उसको छुट्टी मिल जाती पढ़ाई से, ठीक है। But after one hours it was about against and before her him its big screen and lessons were so question asked on it. उसके बाद से एक घंटे बाद ही में वो ठीक हो जाता है उसका, और उसके जो क्वेश्चंस वगैरह होते हैं वो सारे के सारे प्रॉपर हो जाते हैं। उसके बाद से देखिएगा होता है Margie wish about her television teacher, जो आपको मैंने बताया था। Margie hope that they would take her mechanical teacher away, उसके जो मैकेनिकल टीचर हैं उसको ले जाए और क्या करे, काफ़ी टाइम तक उसे रिटर्न ही ना करे, ठीक ही ना करे उसको वो। They had done so that Tommy for nearly one month. जो बोलती है कि जो जब टॉमी का टीचर ख़राब हुआ था तो कितने महीने के लिए, एक महीने के लिए कम से कम गया था, तो उसका भी टीचर चला जाए। जब उसका हिस्ट्री सेक्टर ख़राब हो गया था, ब्लैंक हो गया था। Margie said Tommy why anyone would write about school, write about schools. तो अब टॉमी कहता है कि क्यों कोई स्कूल के बारे में नहीं पढ़ता है, लिखता नहीं। तो उसके बाद क्या होता है देखिए, Tommy tells her about old school. Tommy जो होता है वो बताता है किसको, मार्गी को, उसे बताता है कि किस तरह से पुराने स्कूल हुआ करते थे, ठीक है। तो Tommy told her that it was a no there kind of school, that was a kind of schools. आज जिस तरह से स्कूल हैं उस पुराने ज़माने में ऐसा स्कूल नहीं हुआ करते थे। पुराने ज़माने में क्या होता था कि आज से मतलब सौ साल दो साल पहले किस तरह के स्कूल हुआ करते थे, जैसे आज हमारे पास स्कूल है ना, वो आने वाले टाइम पे ऐसे स्कूल नहीं हो क्या पता, तो उनके लिए तो ये चीज़ पुरानी लगेगी ना कि स्कूल कैसे हुआ करते थे। तो ये तो फ्यूचर जनरेशन की स्टोरी है, आज से वन थर्टी सेवन ईयर एगो की स्टोरी है। तो, तो मार्गी से कहता है वो टॉमी कि पिछले जाने जो स्कूल हुआ करते थे एक बड़ी सी बिल्डिंग हुआ करती थी जहाँ पे टीचर्स आया करते थे, man type human being teacher हुआ करते थे, ह्यूमन, और वहाँ पे बहुत सारे बच्चे आते थे और एक साथ बैठ के स्टडी किया करते थे, ठीक है। Margie was hurt, she told that she did not know about this school. She reads the book over Tommy shoulders and she then said they had a teacher anyway. Tommy replied it was not a regular teacher, it was a man. वो फिर बताता है कि क्या उस समय ऐसा, फिर मार्गी उससे पूछती है कि क्या उस समय जिस तरह से वो बुक को रीड करते थे, पढ़ाते थे, आज के जैसे टीचर्स पढ़ाते हैं, जैसे रोबोटिक टीचर है, क्या उस समय एक टीचर दू-, दूसरे टीचर हुआ करते थे? तो टॉमी कहता है कि हाँ, उस समय जो टीचर हुआ करते थे वो मैन हुआ करते थे। उसके बाद से स्टूडेंट्स आर दोज स्कूल्स, अब उस समय के स्कूल, स्कूल कैसे हुआ करते थे कि उस बताता है, डिस्कस कर रहे हैं अभी टॉमी और मार्गी, तो टॉमी को मार्गी, मार्गी टॉमी मार्गी को बता रहा है। The teacher told the boy and girl things, give homework, वो होमवर्क दिया करते थे जैसे कि आज के टाइम पे होता है। फिर वो कहता है कि he was ask them questions, वो टीचर जो थे क्वेश्चन पूछा करते थे पिछले ज़माने में। Margie told Tommy that man could not be smart enough, but Tommy said he was so. फिर वो मार्गी कहती है कि क्या उस समय के जो टीचर हुआ करते थे वो स्मार्ट और इंटेलिजेंट हुआ करते थे? तो टॉमी कहते हैं हाँ, उस समय के जो टीचर थे वो स्मार्ट इंटेलिजेंट होते थे। ओल्ड स्कूल को एक्सप्लेन करता है, Margie was not a prepare is dispute that. अब मार्गी को ये चीज़ें अंडरस्टैंड मतलब कर रही थी वो एक्साइटमेंट के साथ ही, तो उस चीज़ों को सुने जा रही थी। टॉमी बताता है ओल्ड स्कूल के बारे में और उसकी एक्साइटमेंट बढ़ती जा रही थी कि और जानना चाहती थी कि पुराने स्कूल कैसे हुआ करते थे। And she said she want to be want to strange man, वो कहती है to live in her house and teach and teach her. वो कहती है कि वो नहीं चाहेगी कभी भी कि कोई एक अनजान आदमी आए उसके घर में और उसे पढ़ाए। टॉमी टोल्ड मार्गी, फिर टॉमी कहता है कि that the teachers did not live in the house and the mechanical teacher live. अब वो कहती है कि जैसे जिस तरह से आज के टीचर्स, आज के जो टीचर्स हैं मैकेनिकल टीचर्स रोबोट हमारे घर में रहते हैं, लेकिन वो जो टीचर हुआ करते थे वो घर में नहीं रहा करते थे, बाहर रहा करते थे। All kind want there and they learn the same things, also they were are same group of age. और कहते हैं कि they had a special buildings all. अब कहते हैं कि वो जो स्कूल हुआ करते थे अलग-अलग तरह के स्पेशल बिल्डिंग हुआ करती थी, जैसे कि अलग-अलग क्लासरूम होती है, सिक्स क्लास अलग, नाइन्थ क्लास अलग, सेवन्थ। तो वही पुराने स्कूल्स को एक्सप्लेन करता है मार्गी से। टॉमी बता रहा होता है पुराने स्कूल के बारे में मार्गी को। उसके बाद से क्या होता है, मार्गी स्कूल टाइम। अब देखिए school time, Margie mother's Miss Jones called it was a time the her school. अब वो कहती है मार्गी, फिर मिसेस जोन्स आती है, मार्गी कहती है कि तुम्हारे स्कूल का टाइम हो चुका है, जाओ। तो मार्गी का जो स्कूल होता है ना, वो कोई ऐसा स्कूल नहीं होता आज के टाइम में, उसके घर में ही एक छोटा सा एरिया होता है, रूम होता है जहाँ पे उसका स्कूल होता है, वहाँ पे एक रोबोट टीचर होता है। इस तरह से उसके घर में ही ये चीज़ होती है, ठीक है। वहाँ पे जाके इसे जाके बैठ के पढ़ना होता है। And if she could not read the book some more than him after schools, Tommy walk away and he had a put the dusty old book under the arms. अब, अब जो टॉमी होता है ये सारी स्कूल की बातें बताता है उसे, उसके बाद से अपनी बुक, उस बुक को अपने अंडर आर्म्स में दबा कर लेके आ जाता है। Margie think the old schools, लेकिन मार्गी अभी भी सोच रही होती है पुराने स्कूल के बारे में। Margie put her home her work in the slot with the sign and she was thinking about a old school. अब वो क्या करती है, होमवर्क को तो लिखती है, साइन वाइन करती है, उसके बाद से वो सोचती रहती है कि पुराने स्कूल कैसे रहते होंगे। They had the them where grandfather, grandfather was a kite. वो कहते हैं कि जब बच्चे, हमारे दादाजी बच्चे होंगे, उनके बच्चे जब वो बच्चे होंगे तो किस तरह किताबों से पढ़ते हैं। All kind are from the neighbourhood comes laughing, from the neighbourhood came laughing and shouting in the school yard. वो कहती है कि जो पुराने उस का स्कूल होते होंगे वहाँ पे बच्चे क्या होंगे, शाउटिंग करते होंगे, शोर गुल्ला मचाते होंगे। And they sat together and end of the day, और उसके बाद से जब ख़त्म होते होंगे class and they learn same things, और वो एक तरह की चीज़ें सीखते होंगे। फिर ये मार्गी ये सब अपने माइंड में चीज़ों को सोच रही है। And they could help one another their homework, और वो ये सोचती है कि अगर एक, एक दोस्त को आता होगा तो दूसरे दोस्त की हेल्प करता होगा, यानी एक and teachers were a human being, और वहाँ पे टीचर्स भी कैसे होंगे, ह्यूमन बीइंग होंगे। तो उसके बाद से थिंकिंग कंटिन्यू, वो हमेशा ये यही चीज़ सोच रही होती है। The mechanical teachers was a flashing on the screen and the fractions of the question. Margie was a thinking about how the kind must be must have loved the schools in old days. वो कहती है कि जो पुराने ज़माने बच्चे होते होंगे वो अपने स्कूल को किस तरीके से लव करते होंगे और वो किस तरीके से स्कूल लाइफ को अपने एंजॉय करते होंगे, क्योंकि उसके टाइम पे स्कूल तो है ही नहीं, उसके टाइम पे कौन है, रोबोटिक टीचर है, और जो उसके घर में ही प्रेजेंट है, उसको कहीं जाना नहीं पड़ता, वहीं पे उसे पढ़ना होता है। एंड वो इस चीज़ को सोचती रहती है। तो यहाँ पे स्टोरी फिनिश होती है स्टूडेंट्स। अगर आपको चीज़ें समझ आई हो, स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमसे कनेक्ट रहिए ताकि न्यू स्टोरीज़ को आप तक हम पहुँचा सकें। Thank you so much, all the best.